आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question में हमसे पूछा which of the following numbers represent the number of seeds found inside the fruit that develops from an ovary containing 16 ovules. मतलब ऐसा कौन सा नंबर है जो हमें क्या बताता है, नंबर ऑफ सीड्स बताता है जो हमें ऐसे फ्रूट में मिलेंगे जिसकी ओवरी के अंदर 16 ovules हो। मतलब जो हमारा ओवरी है, ओवरी के अंदर कितने ovules हो गए, 16 ovules. हम ये अज्यूम कर लें कि हर एक ovules, ovules के अंदर क्या होता है, एग्स प्रेजेंट होते हैं जो फर्टिलाइज हो जाते हैं किससे, मेल गैमीट से। मेल गैमीट कहाँ से आता है, पॉलन से। तो जब मेल गैमीट के साथ फ्यूज होकर के ये क्या बनाएंगे, ये बना देंगे सीड्स। तो हमें यही तो बताना है नंबर ऑफ सीड्स। तो हमें एक ओव्यूल से कितने मिलते हैं, एक ओव्यूल से हमें एक सीड मिलता है, एक ओव्यूल से मिलता है एक सीड। यहाँ पे कितने ovules हैं, यहाँ पे 16 ovules हैं। 16 ovules का मतलब अगर एक ओव्यूल से एक सीड मिलता है तो 16 ओव्यूल से मिल जाएंगे 16 सीड्स, 16 सीड्स। तो हमारा जो फ्रूट है, फ्रूट किससे बनता है, फ्रूट बनता है ओवरी से। ओवरी के अंदर 16 ovules हैं, ये 16 के 16 ओव्यूल 16 सीड्स बन जाएंगे। तो जो हमारा एक फ्रूट होगा, जो ओवरी है क्योंकि उसी के अंदर तो होते हैं ovules है ना, तो जो हमारा फ्रूट बनेगी ओवरी जब फ्रूट बन जाएगी तो ये जो ovules होंगे 16 सीड्स बन जाएंगे। तो क्या आंसर हो जाएगा इसमें, हमें तो बताना है कि नंबर ऑफ सीड्स कितना है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2 16।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।